हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं हम हिंदी के न्यू टॉपिक संज्ञा से। सबसे पहले पढ़ते हैं संज्ञा की परिभाषा। संज्ञा क्या होती है? किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, भाव, अवस्था, गुण या दशा के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे आलोक, पुस्तक, जोधपुर, दया, बचपन, मिठास, गरीबी आदि। संज्ञा के प्रकार क्या है? संज्ञा मुख्यतः तीन प्रकार की होती है: व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। फर्स्ट पढ़ते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है। व्यक्तिवाचक संज्ञा व्यक्ति विशेष, वस्तु विशेष अथवा स्थान विशेष के नाम को हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे व्यक्ति विशेष के बारे में हम देखें तो व्यक्ति विशेष जैसे किसी का नाम अभिषेक, गुंजन, कविता, कामिनी, लोकेश। वस्तु विशेष रामायण, उषा पंखा। स्थान विशेष जयपुर, गंगा, ताजमहल, हिमालय आदि। व्यक्तिवाचक संज्ञा के बाद में आता है जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा जिस संज्ञा से किसी प्राणी, वस्तु अथवा स्थान की जाति या पूरे वर्ग का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे प्राणी में देखा जाए तो मनुष्य, लड़की, गाड़ी, गाढ़े, मोर, सेना, सभा आदि। वस्तु की बात की जाए तो पुस्तक, पंखा, मशीन, दूध, साबुन, चांदी। स्थान की बात करें तो स्थान में आते हैं पहाड़, नदी, भवन, शहर, गांव, विद्यालय। इसके बाद में बात करते हैं हम भाववाचक संज्ञा की। भाववाचक संज्ञा किसी भाव, अवस्था, गुण अथवा दशा के नाम को भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे सुख, बचपन, सुंदरता। वैसे तो भाववाचक संज्ञा के दो भेद और होते हैं, समुदायवाचक संज्ञा तथा द्रव्यवाचक संज्ञा, ये दो भेद हैं। भाववाचक संज्ञा भाववाचक संज्ञा में जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया तथा कुछ अव्यय पदों के साथ प्रत्यय के मेल से भाववाचक संज्ञा बनाते हैं। इससे उन जातिवाचक संज्ञा का रूप परिवर्तन हो जाता है भाववाचक संज्ञा में। जैसे हम किसी के नाम के आगे ता लगाएंगे तो ता के प्रत्यय के मेल से जो जातिवाचक होता है वो भाववाचक में बदल जाता है। ता के प्रत्यय से देखते हैं मानव का मानवता, मित्र का मित्रता, प्रभु का प्रभुता, पशु का पशुता। उसके बाद में त्व प्रत्यय लगाने पे पशु का पशुत्व, मनुष्य का मनुष्यत्व, कवि का कवित्व, गुरु का गुरुत्व बनता है।
उसके बाद पन प्रत्यय लगाने से लड़का का लड़कपन, बच्चा का बचपन। अप्रत्यय लगाने से शिशु का शैशव, गुरु का गौरव, विभु का वैभव। छोटी ई लगाने से भक्त से भक्ति बन जाता है, बड़ी ई लगाने से नौकर से नौकरी, चोर का चोरी, आपा लगाने से बहन का बहनापा। वह उस ठीक उसी तरीके से सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा त्व प्रत्यय लगाते हैं तो अपना का अपनत्व, निज का निजत्व, स्व का स्वत्व, पन का अपना, पन का उदाहरण है अपना का अपनापन, पराया का परायापन, कार अहम का अहंकार, स्व का स्व का सर्वस्व, सर्व सर्वस्व। जैसे सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा में बदलते हैं, ठीक उसी तरीके से हम विशेषण से भी भाववाचक संज्ञा में परिवर्तन कर सकते हैं। बड़ी ई की मात्रा के कुछ उदाहरण इस प्रकार है। साफ का सफाई, अच्छा का अच्छाई, बुरा का बुराई, आस का खट्टा से खट्टास, मीठा मिठास, ता लगाने से उदार का उदारता, वीर का वीरता, सरल से सरलता। यह प्रत्यय लगाने से मधुर का माधुर्य, सुंदर का सौंदर्य, स्वस्थ का स्वास्थ्य, पन का खट्टा से खट्टापन, पीला से पीलापन, त्व से वीर का वीरत्व, वीर से वीरत्व, बड़ी की मात्रा लगाने से लाल का लाली। जैसे सर्वनाम और विशेषण को हमने भाववाचक संज्ञा में परिवर्तन किया, ठीक उसी तरीके से क्रिया को भी हम भाववाचक संज्ञा में परिवर्तन कर सकते हैं। उसी तरीके से कुछ शब्द उन शब्दों के पीछे जुड़ जाते हैं कुछ अक्षर, जैसे खेलना का खेल, लूटना लूट, जीतना जीत, ई से हंसना हंसी, हंसना हंसी, आई से चढ़ना चढ़ाई, पढ़ना पढ़ाई, लिखना लिखाई, आवट बनाना बनावट, थकना थकावट, लिखना लिखावट, आओ चुनना चुनाव, आहट घबराना घबराहट, गुनगुनाहट गुनगुनाना, न लगाने से लेना देना लेन देन, खान खाना का खान हो जाता है। उसी तरीके से कुछ अव्ययी शब्द होते हैं जिसको हम भाववाचक संज्ञा में परिवर्तन करते हैं। उनके कुछ शब्द इस प्रकार है, जैसे ई अक्षर है तो उसे भीतर से भीतरी, ऊपर से ऊपरी, दूर से दूरी, यह प्रत्यय का समीप से सामीप्य, एक परस्पर से पारस्परिक, व्यवहार से व्यवहारिक, ता का निकट से निकटता, शीघ्र से शीघ्रता बनता है। तो ये थी हमारी संज्ञा, उसकी परिभाषा और उसके कुछ प्रकार। Thank you.